Hello everyone, welcome to my channel SSC study with Neha. जैसा कि हम मैथ्स में नंबर सिस्टम कंप्लीट कर चुके हैं, तो आज हम स्टार्ट करेंगे average टॉपिक, जिसमें हम पूरा कंप्लीटली इसको विद कॉन्सेप्ट्स एंड ट्रिक्स सब कुछ क्लियर करते चलेंगे वन बाय वन इसके सारे टॉपिक। सो स्टार्ट करते हैं हम टॉपिक average. Average का फॉर्मूला क्या होता है, हम सभी को छोटी क्लास में ही पढ़ा दिया जाता है, ये ज़्यादा भी छोटी क्लास में नहीं, मतलब जनरली हमें पता चल जाता है ये। Sum of all quantities divided by number of quantities. Okay, average का फॉर्मूला होता है sum of all quantities divided by number of all quantities. For example हमें सीक्वेंस दी गई है जैसे कि one plus two plus three plus four plus five plus and so on. ठीक है, ये नेचुरल नंबर है, हम सभी को पता है ये क्या है, नेचुरल नंबर है। सो, सम का फॉर्मूला क्या होगा पहले इसके लिए, अभी हमें सम चाहिए, फिर नंबर ऑफ क्वांटिटीज़ गिन लेंगे हम। तो average निकालने के लिए average हो जाएगा हमारा, सम क्या है पहले, ठीक है, सम है इसका नेचुरल नंबर के सम का फॉर्मूला होता है n n plus one by two, right, यही होता है ना। तो यहाँ पे हो जाएगा sum divided by number of quantities. ठीक है, तो अब जब इसमें जब पुट करेंगे तो ये हो जाएगा n n plus one by two, और नंबर ऑफ क्वांटिटीज़ क्या था, एन है हमारे पास नंबर ऑफ क्वांटिटीज़, तो इनटू में कर देंगे हम एन। ठीक है, ये एन से एन कैंसिल होगा तो हमारे पास average क्या आ गया नेचुरल नंबर का, n plus one by two, right. यहाँ तक आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा। ये कितने नेचुरल नंबर की average है, ये है एन नंबर की नेचुरल, ठीक है, एन नेचुरल नंबर का average है ये। ठीक है, अब हमें क्वेश्चन दिया जाता है फॉर एग्जांपल कि क्वेश्चन में दिया गया हमें फाइंड, एक मिनट, हमें क्वेश्चन में दिया गया है find the average of first hundred natural number, right, ये दिया गया है। अब हमसे इसमें पूछा गया है ऑप्शन में, ऑप्शन में नहीं सॉरी, हमसे ये क्वेश्चन में पूछा गया कि पहले हंड्रेड नेचुरल नंबर का average बताना है। सिंपल हमें एन की जगह क्या रख देना है, हंड्रेड, तो hundred plus one by two, average यही है ना नेचुरल नंबर का, तो ये हो गया one zero one by two, that is fifty five, fifty point five. ठीक है, आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। सो अब स्टार्ट करते हैं हम, थोड़ा सा इससे आगे बढ़ते हैं।
देखो अब हमें सीक्वेंस दी गई है, ये सीक्वेंस क्या दी गई है, फोर फाइव सिक्स सेवन एट, ठीक है, ये सीक्वेंस दी गई है। पहले तो इनका सम निकालो, इनका जब आप सम निकालोगे तो इनका सम आएगा थर्टी, ठीक है, इनको ऐड करके देख लेना प्लीज, ठीक है, थर्टी आएगा इनका सम। नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, फाइव, फाइव, तो ये कट के आ जाएगा सिक्स। देखो ध्यान से, सिक्स इसकी मिडल टर्म, ठीक है। तो बाय कॉन्सेप्ट मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ, जब भी सीक्वेंस में ऑड टर्म्स हो, जैसे यहाँ पे फाइव टर्म्स थी ना, ऑड नंबर है फाइव, तो जो मिडल वाला नंबर होगा ना वो सीक्वेंस का average होगा। क्या मेरी इतनी बात समझ में आई? I hope आप सभी को मेरी इतनी बात समझ में आई होगी, ठीक है। एक और चीज़, नंबर कॉन्जिक्यूटिव होने चाहिए। कॉन्जिक्यूटिव का मतलब होता है लगातार, बीच में नंबर स्किप नहीं होने चाहिए। मतलब four five six seven eight है तो ऐसा नहीं है फोर के बाद सिक्स दे रखा है, सेवन एट फिर नाइन छोड़ के टेन, नंबर की स्किपिंग नहीं होनी चाहिए। ऐसे सीक्वेंस को बोलते हैं कॉन्जिक्यूटिव सीक्वेंसेस, ठीक है। तो कॉन्जिक्यूटिव नंबर की सीक्वेंस होनी चाहिए और ओड होनी चाहिए, तो मिडल टर्म जो होगी वो हमारी average होगी, ठीक है। अब ध्यान से मेरी बात सुनो, जब कॉन्जिक्यूटिव नंबर दे रखा हो तो फर्स्ट और लास्ट टर्म का average ही पूरा, पूरी सीक्वेंस का average होगा, ठीक है। अब देखो क्या, अगर हम four plus eight by two कर देते हैं तो भी हमारा सिक्स ही आएगा, ठीक है। देखो इस चीज़ को ध्यान से, फोर्थ हमारी फर्स्ट टर्म थी, एट्थ हमारी लास्ट टर्म थी, इन दोनों का जब हमने average निकाला तो भी सिक्स ही आया, जो कि पूरी सीक्वेंस के average के बराबर था। I hope मेरा आपका, आपको मेरा सेकंड पॉइंट भी समझ में आया होगा। पहला पॉइंट है, जब ओड नंबर में सीक्वेंस हो और कॉन्जिक्यूटिव सीक्वेंस हो तो मिडल टर्म जो होती है वो हमारी average कहलाती है, राइट। सेकंड पॉइंट मैंने बताया है कि जब सीक्वेंस ओड हो तो फर्स्ट और लास्ट टर्म का सीक्वेंस ओड इवन की बात नहीं है, ये तो कॉमन पॉइंट है कि सीक्वेंस का फर्स्ट और लास्ट टर्म का जो average आता है वही पूरी सीक्वेंस का average होता है। क्या मेरी इतनी बात समझ में आई है? I hope सभी को आई होगी, क्योंकि इसमें इतना कुछ खास समझने लायक नहीं था। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, जो सेकंड नंबर और लास्ट सेकंड का average होता है वो भी पूरी सीक्वेंस के इक्वल होता है। चेक करके देख लो, five plus seven divide by two करोगे तो भी सिक्स ही आएगा, और ये भी पूरी सीरीज का जो सीक्वेंस था उसके इक्वल है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैंने क्या बोला है, ठीक है। अब एक और पॉइंट, ये तो हो गया थर्ड पॉइंट। अब इसी तरीके से होता है, अगर सीक्वेंस मान लो जैसे बड़ी है तो थर्ड नंबर और लास्ट थर्ड नंबर का सीक्वेंस जो निकालोगे वो भी पूरी सीक्वेंस का होगा। फोर्थ और लास्ट फोर्थ का ऐसे निकालोगे तो वो, वो चीज़ें अब आप आगे देख लेना, ठीक है। I think मेरा पॉइंट समझ में आपको आ गया होगा। एक और चीज़, जब ओड नंबर की सीक्वेंस हो, ओड नंबर की सीक्वेंस हो, ध्यान रहेगी मेरी बात, जब ओड नंबर की सीक्वेंस हो तो मिडल थ्री नंबर का जो average होगी वही पूरी average होगी।
आगे बात समझ में, एक पॉइंट ये भी प्लीज़ याद रखिएगा, जब ओड हो तो मिडल थ्री का यानी फाइव सिक्स सेवन, जब इन तीनों का करोगे आप तो भी जो आएगा वो average सारे नंबर के बराबर होगा, ठीक है। अब देखो प्लीज़ एक चीज़ ध्यान रखना, अब ऐसा नहीं है कि इसके डिवाइड बाय भी टू करोगे, जब आपने तीन नंबर लिए हैं तो डिवाइड बाय थ्री करना है, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वांटिटीज वही रखनी है, six plus seven divide by three, जब इसको करोगे तो ये सिक्स आएगा, ठीक है। ऐसा नहीं करना प्लीज़ कि फाइव सिक्स सेवन ऐड कर दिया ऊपर और नीचे डिवाइड बाय टू कर दिया, नहीं भाई, यहाँ टू हम इसलिए कर रहे थे क्योंकि दो क्वांटिटी ऐड कर रहे थे हम, ठीक है। यहाँ पे हम तीन क्वांटिटी ऐड कर रहे हैं तो तीन ही नंबर ऑफ क्वांटिटीज़ लेनी है नीचे, ठीक है। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। मेरी बातों को अपने हिसाब से अपने पॉइंट्स में लिख लीजिएगा ताकि याद रह सके। सो नेक्स्ट करते हैं हम अब इन्हीं के बेस पर कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस। ये हमें एक क्वेश्चन दे रखा है, इसको ध्यान से देखो। The question, question है the average of eleven consecutive number is twenty five, then find average of second and second last number. अब मेरी बात ध्यान से सुनो, मैंने अभी क्या बताया था, पहली बात तो हमें ये पता चल गया कॉन्जिक्यूटिव नंबर है, इलेवन ओड नंबर की सीक्वेंस है, तो क्या बताया था, जो average पूरी नंबर की होगी वही सेकंड और सेकंड लास्ट की होगी। तो पहले का आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा ना। Then second देखो, sum of second and second last. अब मेरी बात ध्यान से देखना, average का फॉर्मूला होता है सम अपॉन में नंबर ऑफ क्वांटिटीज, राइट, मानते हो ना। तो सम का क्या हो जाएगा भाई, average इंटू में नंबर ऑफ क्वांटिटीज, ठीक है। तो average क्या है, ट्वेंटी फाइव इंटू में नंबर ऑफ क्वांटिटीज कितनी है, सेकंड एंड सेकंड लास्ट यानी टू, तो हो जाएगा इसका आंसर फिफ्टी। I hope समझ में आ गया होगा। जिसको जो भी चीज़ समझ में ना आए प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेंशन करके मुझसे पूछ लीजिएगा, या लिंक में मैंने अपनी इंस्टा आईडी दी हुई है उस पर डीएम करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो सम एंड लार्जेस्ट नंबर जो है, अब इसमें पूछा है हमसे स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर। अब इसका और बता देती हूँ मैं आपको स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर कैसे निकलेगा, ठीक है। देखो average दे रखा है हमें ट्वेंटी फाइव, टर्म्स कितनी है इलेवन, इलेवन में से एक टर्म ये आ गई, अब कितनी बची टेन, तो भाई फाइव इस साइड होगी और फाइव इस साइड होगी, कॉन्जिक्यूटिव है तो प्लस फाइव कर देंगे तो लास्ट कहाँ तक एंड होगी, थर्टी तक, और इधर इधर ट्वेंटी, राइट। तो हमारी स्मॉलेस्ट टर्म ये है और लार्जेस्ट ये है। I hope समझ में आ गया होगा। तो स्मॉलेस्ट टर्म है हमारी इसमें ट्वेंटी और लार्जेस्ट टर्म है थर्टी, ठीक है। अब हमें बतानी है नाइन्थ डिजिट, नाइन्थ डिजिट बतानी है तो फर्स्ट में कितने, फर्स्ट टर्म में कितने नंबर ऐड करने हैं हमें, एट नंबर ऐड करने हैं, है ना। नाइन डिजिट बतानी है तो फर्स्ट टर्म में एट नंबर ऐड करने हैं, क्योंकि और फर्स्ट टर्म हमारी क्या है ट्वेंटी, ट्वेंटी में जब एट प्लस कर देंगे तो हमारे पास नाइन्थ टर्म आ जाएगी ना। फर्स्ट टर्म ये गिन के देख लो भाई, ये हो गया ट्वेंटी, ठीक है, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, ठीक है, राइट। नौवीं टर्म ट्वेंटी एट बनेगी ना, और फर्स्ट टर्म में जब हम एट ऐड कर रहे हैं तो भी आंसर आ रहा है ट्वेंटी एट।
ठीक है, यानी जो भी डिजिट निकालनी है उससे एक नंबर कम करके फर्स्ट टर्म में ऐड कर दो, वो डिजिट निकल आएगी हमारी। आई होप आप लोगों को इतना समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसी टाइप से कुछ। देखो यहाँ पर बोला है find the average of fifteen consecutive number, sorry बोला गया है if the average of fifteen consecutive number is forty two then find middle number. ठीक है, मिडल नंबर ही हमारी average होती है ओड नंबर की कॉन्सिक्यूटिव सीक्वेंस में, है ना, बताया था ना मैंने आपको ये, वेरी गुड, सबको याद है। तो मिडल नंबर हमारा आ जाएगा फोर्टी टू। स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर निकालना है, एक टर्म ये हो गई यानी फोर्टीन नंबर है, सात इसके आगे सात इसके पीछे, समझ में आ गया। स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर निकाल लेंगे, फोर्टी टू सेवन इधर सेवन इधर, तो हमारा स्मॉलेस्ट नंबर आएगा इसमें थर्टी फाइव, करके देख लेना, और लार्जेस्ट नंबर आएगा हमारा फोर्टी नाइन। ठीक है, ये है लार्जेस्ट, ये है स्मॉलेस्ट। अब sum of first and last number, average into two, है ना, क्यों? क्योंकि देखो मैंने क्या बताया था अभी पीछे ही बताया था कि average होती है सम अपॉन में नंबर ऑफ क्वांटिटीज, तो सम इधर रह जाएगा, नंबर ऑफ क्वांटिटी average के इनटू में चला जाएगा। average क्या है forty two, number of quantities कितनी है टू, फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म, तो इंटू टू। ठीक है, फोर्टी टू इंटू टू क्या हो जाएगा एट्टी फोर। ठीक है, हमारा सम आ जाएगा eighty four. Average of second and last second number वही होगी जो average पूरे की होती है, तो दैट इज फोर्टी टू। ठीक है, sum of three middle number, अब देखो sum of three middle number ध्यान से देखो, मैंने क्या बताया था जब ऑड कॉन्सिक्यूटिव सीक्वेंस हो मिडल थ्री नंबर की average भी वही होती है जो पूरी average होती है। ठीक है, तो अब इसमें इनटू क्या करवाना है हमें थ्री, क्योंकि नंबर ऑफ क्वांटिटीज कितनी है इसमें थ्री, तब सम निकलेगा, तो फोर्टी टू इंटू थ्री कर देंगे तो जो आंसर आएगा हमारा वन ट्वेंटी सिक्स सम है तीन मिडल नंबर का। ट्वेल्थ टर्म निकालनी है, फर्स्ट टर्म में ग्यारह ऐड कर दो, एक नंबर मैंने कहा था इससे माइनस करना है और वो फर्स्ट टर्म में ऐड कर देना है। थर्टी फाइव प्लस इलेवन जो नंबर बनेगा वो बनेगा फोर्टी सिक्स एंड फोर्टी सिक्स, और वही हमारा ट्वेल्थ नंबर होगा। ठीक है, आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। अब देखो क्या करना है, in twenty five consecutive number the average of three middle number is sixty three. अगर थ्री मिडल नंबर के सिक्सटी सिक्स है, सिक्सटी थ्री है सॉरी, तो पूरे ही सीक्वेंस की क्या है average सिक्सटी थ्री। ठीक है, तो सम ऑफ ऑल नंबर, सारे नंबर का सम कितना होगा, तो average into number of terms, number of quantities कितनी है, ट्वेंटी फाइव क्वांटिटीज है, तो सिक्सटी थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव जो आएगा वो सम हो जाएगा पूरी क्वांटिटीज का, जो कि आएगा यहाँ पे वन फाइव सेवन फाइव। ठीक है, इसको बेशक कैलकुलेट करके देख लेना। स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट नंबर निकालना है, ट्वेंटी फाइव average है सिक्सटी थ्री, ट्वेंटी फाइव टर्म है, एक टर्म यहाँ आ गई, चौबीस पच्चीस, बारह इधर लिखी जाएगी, बारह इधर लिखी जाएगी। जब इसको निकालेंगे तो हमारी स्मॉलेस्ट नंबर निकलेगा फर्स्ट फिफ्टी वन और लार्जेस्ट नंबर निकलेगा सेवेंटी फाइव। डन।
Sum of first fifth and last fifth, sum of first fifth and last fifth, तो इसका क्या आ जाएगा? देखो average, average वही होगी जो होनी है और इंटू में टू, average क्या है sixty three into two, sixty three into two क्या बनेगा हमारे पास, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स और यही हो जाएगी हमारी average. ठीक है, I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आया होगा। ओड का यहीं तक था, अब कल हम करेंगे इवन सीक्वेंसेस का, इसको आगे प्रोसीड ऑन करते हुए। अगर आप लोगों को ये समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और फर्दर मोर ऐसे ही कॉन्सेप्ट्स एंड ट्रिक्स देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट है तो या तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा या मेरी इंस्टा आईडी डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, डीएम कर लीजिएगा। Thank you so much.